विश्व आदिवासी दिवस के मौके पर कराहल में आदिवासी समाज ने भगवान बिरसा मुंडा का भव्य जुलूस कराहल कस्बे में निकालकर अपनी मांगों को लेकर एसडीएम को ज्ञापन सौंपा। कराहल में आदिवासी समाज ने विश्व आदिवासी दिवस के उपलक्ष्य पर अपने आराध्य बिरसा मुंडा जी की प्रतिमा का पूजन कर पनवाड़ा तिराहे से कराहल मुख्य बाजार में होते हुए तहसील प्रांगण तक भव्य प्रदर्शनी रैली निकाली। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पुलिस बल तैनात रहा। रैली में कई युवाओं ने अपने क्षेत्रीय करतब दिखाए। रैली के दौरान कराहल एसडीएम को ज्ञापन सौंपकर सहारिया समाज पर हो रहे अत्याचार के खिलाफ शासन को अवगत कराया और आदिवासियों की जमीनें दबंगों से मुक्त कराने की मांग रखी गई। वन विभाग द्वारा जो आदिवासियों पर झूठी कार्यवाही की जा रही है, उन पर रोक लगाने की बात कही गई। सहारिया विकास परिषद प्रदेश अध्यक्ष मुकेश मल्होत्रा, सरपंच हरनाथ देवरिया, पूर्व सरपंच नंदकिशोर, आदिवासी चौरासी महापंचायत अध्यक्ष टुंडाराम एवं कई गांवों के सरपंच और समाज के तमाम कार्यकर्ता और नेतागण एवं सैकड़ों की तादाद में समाज के लोग उपस्थित रहे।
आज विश्व आदिवासी दिवस के उपलक्ष्य में यहाँ कराहल में सहरिया विकास परिषद द्वारा बहुत अच्छी रैली निकाली गई, हर्ष जुलूस निकाला गया। साथ ही साथ इन्होंने प्रशासन से भी कुछ मांग रखी है जो उन पर अत्याचार हो रहे हैं। आज हम मिलकर जानना चाहेंगे, हमारे बीच मौजूद हैं सहरिया प्रदेश अध्यक्ष मुकेश मल्होत्रा जी, बताएंगे सर क्या आप नाराजगी है आपकी भाजपा सरकार से?
हमारी नाराज़गी सरकार से ये है कि हमारे आदिवासियों पर आए दिन अन्य अत्याचार हो रहे हैं, कहीं उनकी मारपीट की जा रही है, बलात्कार जैसी घटनाओं को अंजाम किया जा रहा है, पेशाब किया जा रहा है हमारे लोगों पर। मणिपुर जैसे प्रदेश में हमारी बहन बेटियों को नंगा घुमाया जा रहा है और मारा जा रहा है, बलात्कार किया जा रहा है। और हमारे ग्वालियर चंबल संभाग में भी आदिवासियों की ज़मीनों पर बाहर के और स्थानीय दबंग लोगों ने कब्जा कर लिए हैं और बार बार आवेदन देने के बाद भी ना शासन सुन रही, ना प्रशासन सुन रहा, कोई सुनने वाला नहीं है। तो इसलिए हम सरकार से नाराज़ हैं और आने वाले समय में इसका हम जवाब भी देंगे पूरे युवा और बड़ा जन आंदोलन भी खड़ा हम लोग करेंगे अगर हमारी समस्याओं का एक माह के अंदर समाधान नहीं किया गया तो।
सरकार तो सर जो मौजूदा सरकार है ये तो आदिवासियों के लिए बड़े अच्छे कार्य कर रही है। आपके बिरसा मुंडा जी को भगवान की उपाधि दी, उनकी मूर्तियां भी लगवा रही है। फिर ऐसी क्या ऐसा रोष है, वैसे कैसी कौन सी घटनाएं हैं जिनसे आप लोगों में रोष व्याप्त है?
कोई विकास नहीं कर रही और कोई भगवान हमारे बिरसा मुंडा जी का ग्वालियर चंबल संभाग में किसी भी एक ज़िले में भी हमको भूमि आवंटित नहीं की है, ना कहीं प्रतिमा स्थापित की है। हम मांग मांग के बार बार परेशान हो रहे हैं। यहाँ सबरी आश्रम के लिए भी छः बीघा ज़मीन की घोषणा करी थी, उस पर आज भी दबंग लोगों का कब्जा है, वो ज़मीन भी हमको अर्जित नहीं की है। अगर वो ज़मीन मिल जाए तो हम वहाँ भी हम बिरसा मुंडा जी की प्रतिमा स्थापित कर सकते हैं, लेकिन आज तक आप देख रहे हो कहाँ की है सब।
प्रदेश प्रदेश में जो आदिवासी पर अत्याचार और घटनाएं तीन चार महीने में आई हैं सामने, इस पर आपकी क्या राय है?
ये तो तीन चार नहीं, ये तो जब से कम से लगातार पंद्रह बीस साल से लगातार घटनाएं हो रही हैं। ये सामने बहुत कम आती हैं, ऐसे बीच पर्दे के पीछे बहुत रोज़ अत्याचार हो रहा है, रोज़ मारकूट हो रही है हमारे लोगों की, कोई सुनने वाला नहीं है। और जो अवैध कच्ची पक्की शराब गांजा गांव-गांव में दुकान लगा रखी है, उस पर कोई ध्यान ही नहीं है। शासन प्रशासन पुलिस सब नेता लोग और सब उनसे मिले हैं, बड़े ठेकेदार से कमीशन मिलता है तो कौन सुन रहा है? विधायक विधायक सब लिप्त हैं सब।
अच्छा, इसमें विधायक की भी संलिप्तता है।
हाँ, विधायक सांसद वगैरह सब लिप्त है, इसलिए तो बच रही है खुलेआम।
सर क्या परेशानी है? पटवारी के खिलाफ भी कुछ नारेबाजी हुई थी, कौन से पटवारी हैं हल्के के जो परेशान कर रहे हैं आदिवासी समुदाय को?
अनार।
अनार हमारे आदिवासियों के जो ज़मीन है, क्योंकि यहाँ के आदिवासी, हम भी आदिवासी, यहाँ के मूल मालिक हैं। आदिवासी पहले, आदिवासियों के से पहले यहाँ पर कोई नहीं बसा था, फिर तब में आदिवासी बचे थे। तो हमारे पनार में हमारे बहुत सारी ज़मीन आदिवासियों की मतलब अ, कोई दबंग ने छीन रख छीन रखी, तो भाइयों ने आवेदन भी जमा किए, लेकिन अभी तक कोई पटवारी द्वारा, आरआई द्वारा या तहसीलदार द्वारा, एसडीएम द्वारा कोई सीमांकन नहीं हुआ।
मतलब इन दबंगों के तहसील भी है।
लिप्त है, बिल्कुल लिप्त है। अगर लिप्त नहीं होती तो कभी ज़मीन मिल जाती।
पटवारी लिप्त है पूरी तरह से, पटवारी है ये लिप्त नीचे का
पटवारी पूरे मतलब जो है अमला नीचे तो मतलब गुमराह होते हैं कोई हकीकत में बहुत सारा हमारे को। ज़मीन को देख लो, जंगल में जाएंगे लकड़ी तो लेने तो फॉरेस्ट वाले परेशान करते हैं, कहाँ तक मूड से लाएंगे, जबकि ये जंगल हमारा, ज़मीन हमारी, जल जंगल ज़मीन हमारा, यहाँ का मूल मा-, मालिक आदिवासी है।
तो सर जैसे अभी जो आपकी मांग पत्र है, सरकार इन्हें नहीं मानती है, तो अगला कदम क्या रहेगा आपका?
अगला कदम यहाँ पर बहुत बड़ा आंदोलन होगा, हम पूरे ज़िले में जाएंगे और गांव-गांव जाएंगे और लोगों को, हमारी माता बहन बेटी और हमारे भाइयों को बताएंगे कि ये समस्या, सबको इकट्ठा करके यहाँ पर पूरा कराल को बंद कर देंगे हम लोग एक माह के बाद।
यानी एक माह के बाद आप मांगे पूरी नहीं होती है तो कोई ना कोई कदम जरूर उठाएंगे।
नहीं हुई जो भी हमारे पास कोई समस्या लेकर आएगा उसको हम रखेंगे, शासन प्रशासन को सुनता है तो ठीक है, नहीं तो आंदोलन करेंगे फिर।
जी सर, क्या आज की आपको सरकार से लेकर?
सरकार से जना के मतलब <clears throat> हमारी जो ये मांग है छोटी छोटी, तो जो कर्मचारी कोई नहीं सुनता। सरकार से यही मांग है हमार हमारी जो छोटी छोटी मांग है, राशन कार्ड है, है ना, जैसे मान लो और जो छोटी छोटी सीमांकन वगैरह जैसे तुरंत किए जाएँ तो तो ठीक है। और जो हमारे काम नहीं शासन से वो ना रहा, हमारी ऐसी शासन ही बेकार है।
तो अगली बार में आप शासन को इसका जवाब देने के लिए तैयार हैं?
तैयार है, हम तो शासन को जवाब दे तैयार हैं।
और कोई बोलना चाहते हैं? होल्ड कर ले। और कौन? ये सहरिया विकास परिषद से जिला प्रवक्ता हमारे बीच मौजूद हैं। आपको रामरूप सिंह, आपको क्या परेशानियां आ रही हैं इस सरकार में, क्या प्रशासन से नाराजगी है, ये बताएंगे जरा।
कराहल क्षेत्र के अंतर्गत परेशानी ऐसे आ रही है कि हमारे यहाँ पे मतलब आदिवासी ट्राइबल क्षेत्र है, यहाँ पर पूरे आदिवासी निवासित रहते हैं। यहाँ के उनको मतलब बच्चों को भी ढंग से पढ़ाया नहीं जाता, और पढ़ पढ़ेंगे नहीं तो आगे कैसे बढ़ेंगे बच्चे। तो ये कहीं ना कहीं मूल कारण तो ये भी है कि हमारे मतलब बच्चे उनको सही तरीके से शिक्षा नहीं दी जा रही और उनको मतलब क्या है, उनके बच्चों को तो कोचिंग भेज देते हैं पैसे दे दे के, और हमारे बच्चे कहाँ कहाँ जाए, उनके पास कुछ पैसे भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो वे कोचिंग कैसे जाए। चक्कर तो ये हो जाती है तो क्योंकि उनको सही तरीके से शिक्षा ग्रहण नहीं हो पा रही, उनको स्कूल टीचर नहीं नहीं दे पा रहे। खराल में ये स्थिति है। और के बाद में गाँव में देखे जाए तो गाँव में तो बहुत घटिया तरीके से स्थिति है, टीचर वगैरह जाते नहीं है और बच्चे बिल्कुल मतलब ऐसे घूम रहे हैं, बिल्कुल मतलब अनपढ़ बिल्कुल। तो जब उनकी नीचे से नींव मजबूत नहीं होएगी तो ऊपर जान के क्या करेगा बच्चा, फेल होएगा ना नवीं में दसवीं में। तो ये स्थिति बनी बनी हुई है हमारे कराल ब्लॉक में।
तो शासन तो ट्राइबल में काफ़ी पैसा खर्च कर रही है आदिवासियों की शिक्षा के ऊपर, तो कमी कहाँ आ रही है फिर?
देखो शासन और पैसा खर्च कर रही है, परंतु ऊपर से लेकर नीचे तक शिक्षा का पूरा ढांचा ही खराब है। अगर जब तक ऊपर से ढांचा ठीक नहीं होएगा तो नीचे तो शिक्षा आएगी नहीं, पहली बात तो ये है ना। तो पहले ऊपर से लगा के नीचे तक शिक्षा को ढांचे को ठीक करना पड़ेगा। उसमें मतलब सभी जैसे फिर चार शिक्षक टीचर वगैरह सबको और टाइम टू टाइम स्कूल खोलना पड़ेगा और शिक्षा सही तरीके से देने देनी पड़ेगी बच्चों को, तो स्तर बढ़ेगा, नहीं तो नहीं नहीं बढ़ेगा। वो तो आदिवासियों के नाम।